So guys, क्या आप आपका PUBG Global ID यूज़ कर सकते हो PUBG Indian version पे हाँ या ना इसी पर मैं आज बात करने वाला हूँ एक नया update निकल के आया है जिसके बारे में मैं आपको सारी information दूँगा and also guys do not forget मैंने एक giveaway start किया है जिसके लिए आपको कुछ जादा नहीं करना होगा आपको सिर्फ ये चैनल को subscribe करना होगा Instagram पे मुझे follow करना होगा और एक simple सा question का जवाब देना होगा जिसका answer आपको इसी वीडियो में कहीं ना कहीं मिल जाएगा तो guys अगर आपको इसमें participate करना है तो simply subscribe करिए answer करिए and follow करिए and also guys अगर आपको वीडियो अच्छे लगते हैं तो subscribe comment करके बता है आपको क्या लगते है इस वीडियो के बारे में तो शुरू करते हैं हम आज का वीडियो So guys आपको इस चैनल पर सारा information related to games मिल जाएगा अगर आपको कोई specific game के बारे में जाना है तो mention that in the comment section में उस पर एक वीडियो बना के सारा information आपके साथ share करूँगा And also guys अगर आपको ये efforts थोड़े भी noticeable लगते हैं तो do subscribe and go like and comment भी करके बताए अगर आपको कुछ कहना है इस वीडियो के बारे में तो guys आज हम बात करने वाले हैं क्या आप global ID का data use कर सकते हैं PUBG Indian version पे हाँ या ना So the answer is guys हाँ आप use कर सकते हैं आपको कुछ जादा करने की जरूरत नहीं होगी सिर्फ आपको एक yes बटन को क्लिक करना होगा हाँ आपको सिर्फ एक yes बटन क्लिक करना होगा जिसका मतलब आप जब login करोगे गेम में जब start करोगे एक prompt आएगा जिस पे पूछा जाएगा कि क्या आप आपका जो data एक global version हो या KR version हो या Vietnam version हो वहाँ का data क्या आप Indian version पे migrate करना चाहते हैं या नहीं ये एक question पूछेगा जिसका जवाब अगर आप हाँ देते हैं तो वो सारा information यहाँ पे हो जाएगा and also guys एक बात आपको याद रखनी होगी before you click this yes button अगर आप yes बारते हो तो you will not be able to play any other versions game so basically अगर आप yes मारोगे पबजी इंडिया ही कहल पा हो गया पबजी वियतनम नहीं खेल सकोगे पबजी कोरियन वर्जिन नहीं खेल सकोगे और नहीं पबजी ग्लोबल वर्जिन तो यह बात आप ध्यान में रखके ही yes जवाना so as a proof guys you can see a message on the screen so यही message आएगा जब भी आप पहली बार login करोगे यह equation पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको हा या ना में देना है and also guys यह शायद आप सिर्फ जून 1st तक कर सकते हैं उसके बाद यह option prompt नहीं करेगा अगर आपको migrate करना है तो आपको 1st जून से पहले ही करना होगा so guys यह था अभी का update आज का update अगर आपको यह information थोड़ी बहुत अच्छी लगी है तो subscribe करिए guys like and comment करके बताएए क्या आप migrate करने वाले हो या नहीं तो I will be back with another video on this topic तब तक के लिए bye